Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys Google ad series के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट if function. Guys किस तरीके से हम लोग if function को यूज करते हैं Google Ads के अंदर, जब हम लोग हमारे जो एड्स होते हैं, जो हमारे रिस्पॉन्सिव या Text Ads होते हैं, उनको जो हम लोग क्रिएट करते हैं। तो गाइस ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके इंपॉर्टेंट होने के पीछे एक रीज़न ये भी है गाइस कि जो हमारे एक्सपैंडेड Text Ads हैं, जो हमारे नॉर्मल Text Ads होते थे, वो आपको पता है कि वो अब आने वाले टाइम में ना वो बिल्कुल बंद होने वाले हैं। मतलब गूगल उनको बिल्कुल जो है वो बंद करने वाला है। फिर आप जो एक्सपैंडेड Text Ads हैं वो नहीं क्रिएट कर सकते। आपके पास केवल एक ही ऑप्शन होगा रिस्पॉन्सिव Text Ads को क्रिएट करने का। तो गाइस मैं आपको एक चीज़ स्टार्टिंग में ही क्लियर कर दूं, हो सकता है आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हो जो पहले से ही if function को यूज़ कर रहे हो, तो आपको पता होना चाहिए जो if function का यूज़ है वो एक्सपैंडेड टेक्स्ट ऐड में था। तो अब अगर एक्सपैंडेड Text Ads डिसकंटिन्यू हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे, तो जाहिर सी बात है कि जो आपका if function का स्कोप है वो भी बंद हो जाएगा। तो फिर क्या if function responsive ads में अवेलेबल होते हैं? नहीं, if function का जो ऑप्शन है वो रिस्पॉन्सिव ऐड में नहीं अवेलेबल होता है। रिस्पॉन्सिव ऐड में हमारे पास लोकेशन कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिलता है Text Ads के अंदर, वो मैं अभी आपको बताऊंगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर है वो। तो सबसे पहले हम लोग if function जो अभी एग्जिस्ट करते हैं एक्सपैंडेड Text Ads में, उनको मैं आपको बता देता हूं, उनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूं डिटेल में, और उसके बाद हम लोग जो रिस्पॉन्सिव Text Ads जो हमारे फ्यूचर होने वाले हैं उसमें क्या ऑप्शन मिलता है उसको हम लोग डिटेल में प्रैक्टिकली हम लोग देख लेंगे। तो गाइस वीडियो ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि आप लेटेस्ट जो चीज़ें हैं ना Google Ads की, उनको ही फॉलो करें, क्योंकि चाहे हम Google Ads की बात करें, चाहे हम SEO की बात करें, चाहे हम Facebook Ads की बात करें, गाइस ये सारे ही प्लेटफॉर्म्स, ये सारे ही अप्रोचेस मैं पिछले साल से देख रहा हूँ या एक दो सालों से देख रहा हूँ कि बहुत तेज़ी से ना ये अपने प्लेटफॉर्म के अंदर चेंजेस कर रहे हैं। गाइस ये बहुत ही ज़्यादा ना फीडबैक हम जैसे एडवर्टाइजर से या हम लोग किस तरीके से एडवर्टाइज करें इससे कलेक्ट करते रहते हैं और बहुत तेज़ी से अपने प्लेटफॉर्म्स में चेंजेस कर रहे हैं ताकि दोनों को ही फ़ायदा मिले, एडवर्टाइजर्स को भी मिले और जो यूजर्स हैं जिनको ऐड दिखता है, ठीक है, उनको ही बेनिफिट मिले। फाइन, तो बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं, बहुत सारे चेंजेस होंगे, तो आप कोशिश करें कि आप जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है उसी को कंज्यूम करें। तो गाइस हम लोग सबसे पहले बात करने वाले हैं कि if function जो हमारा एक्सपैंडेड Text Ads में दिखता है वो किस तरीके से काम करता है और उसकी क्या पावर है। तो गाइज मैं आ चुका हूं यहाँ पर हमारे Google Ads account के अंदर और यहाँ से मुझे सबसे पहले जो है ना हमारे एक्सपैंडेड Text Ads के ऊपर ही जाना होगा। तो मैं एक बार एक बार यहाँ पर अगर प्लस करूँ तो रिस्पॉन्सिव आप देख रहे हो बाय डिफॉल्ट मुझे रिस्पॉन्सिव ही बनाने का देता है, बट अगर आपको जो है एक्सपैंडेड Text Ads यूज़ करना है, you can surely आप अपना रिस्पॉन्सिव Text Ads जो है उसको ओपन करें और यहाँ से फिर आप use expanded text ads instead इसके ऊपर कर लें। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको एक नोटिफिकेशन भी देगा कि देख लो भाई 30 जून 2022 से ना यहाँ पर आपको सपोर्ट बंद हो जाएगा, ये पूरी तरीके से डिसकंटिन्यू हो जाएंगे, ठीक है। तब भी हम लोग अगर एक्सपैंडेड Text Ads को यूज़ करना चाहें तो जैसे हम लोग यहाँ पर आएंगे, ठीक है, तो if function को गाइज हम लोग यूज़ कर सकते हैं। पहली बात हेडलाइंस में भी कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी हम लोग कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो गाइज मैं क्या करता हूँ, जैसे मैं हेडलाइन में यहाँ आ जाता हूँ और मुझे क्या करना है, ये करली ब्रेसेस जो है मुझे इसको सिंपली ओपन करना है। सिंपली इसको ओपन करने के बाद आप देखो यहाँ पर आपको एक if function का ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है। अब ये गाइज if function करता क्या है, आ, सबसे पहले बात जो कि अभी आप देख रहे हो कि ये हमारे ऐड को कस्टमाइज करता है। हमारे जो टेक्स्ट ऐड होता है, चाहे वो रिस्पॉन्सिव चाहे एक्सपैंडेड हो, उसकी हम लोग बात नहीं कर रहे, जो हमारा टेक्स्ट ऐड होता है उसको ये कस्टमाइज करता है। तो इस यहाँ पर हम कुछ कंडीशंस जो हैं उनको डिफाइन करते हैं और उनके बेसिस पर हम जो हमारा टेक्स्ट एड्स होता है उसमें कुछ Customizers यूज करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे, तो अगर मैं कहता हूं कि यूजर जब हमारे ऐड को देख रहा है, अगर वो डिवाइस से देख रहा है, मोबाइल डिवाइस से, तो मैं चाहता हूं उसको हेडलाइन में ना कुछ दूसरी चीज दिखे। जैसे हेडलाइन में उसे दिखे get special offers on mobile. This is what I want to show the user अगर वो जिस डिवाइस से आया है वो मोबाइल है। अदरवाइज मैं यहाँ पर उसको दिखाना चाहता हूँ जैसे बाय now, simple option, ठीक है। और मैं इसको कर देता हूँ गाइज यहाँ पर अप्लाई। तो अब देख रहे हो आप यहाँ पर ये आपका एक सिंटेक्स बन गया जिसका सीधा सा मतलब यही है कि अगर यूजर जो कि मोबाइल डिवाइस से अगर आएगा यूजर, ठीक है, और हमारे ऐड को देखता है, तो उसको यहाँ पर क्या दिखेगा, get special offers on mobile, ठीक है। हेडलाइन वन में उसको दिखेगा। अगर वो जो है डेस्कटॉप से आता है, डेस्कटॉप से मेरे ऐड को देखता है, ठीक है, तो उसको क्या दिखेगा, सिंपल बाय now यहां पर दिखेगा, फाइन। तो गाइस इस टाइप की चीजों को हम लोग यूज कर सकते हैं। हेडलाइंस में भी हम लोग ये फंक्शन को यूज कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी आपको यूज करना है तो आप यूज कर सकते हो। सिंपली आपको करली ब्रेसेस ओपन करना है। कीवर्ड इंसर्शन की बात मैं पहले कर चुका था। इफ फंक्शन के ऊपर हम लोग वापस आ जाते हैं, राइट। तो इफ डिवाइस इज, यहाँ पर देख रहे हो आप मोबाइल सेलेक्टेड है, तो आप यहाँ पर ऑप्शन दे सकते हो कि मोबाइल से अगर यूजर हमारे ऐड को देखता है तो उसको क्या दिखे। देखो कई बार ऐसी सिचुएशंस होती हैं जब हम चाहते हैं कि जो मोबाइल यूजर है ना उसको कुछ कस्टमाइज्ड ऐड हम दिखाएं, उसको हम हमारे अकॉर्डिंग जो है वो ऐड दिखाएं, और अगर वो मोबाइल से नहीं है तो हम चाहते हैं कि उसको दूसरा ऐड दिखे। तो इस टाइप की जो सिचुएशंस होती हैं वो होती है, प्रैक्टिकली अराइज होती है। बट यहाँ पर गाइज हमें कंट्रोल केवल डिवाइस के ही बेसिस पे नहीं मिलता है, एक दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज के बेसिस पे हमें कंट्रोल मिलता है, that is actually the audience. Guys यहाँ पर हमें Audience का भी कंट्रोल मिलता है। गाइज अगर हम ये चाहते हैं कि if the audience is right, मैंने सेलेक्ट कर लिया कोई भी, जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया कि मेरी अगर रीमार्केटिंग Audience है, अगर रीमार्केटिंग Audience वापस हमारा ऐड देख रही है तो हम उन्हें क्या शो करना चाहते हैं, special offer, right, twenty percent off, ये मैं उनको शो करना चाहता हूँ because now they know about our product या सर्विस। तो अगर वो रीमार्केटिंग हमारी Audience है, ज़्यादा से चांसेस हैं कि अगर हम उन्हें कुछ ऑफर वगैरह दिखाएं या उन्हें कुछ कस्टमाइज्ड ऑफर्स वगैरह दिखाएं तो ज़्यादातर चांसेस हैं कि वो कन्वर्ट हो, राइट। तो हम लोग ये शो कर सकते हैं स्पेशल ऑफर्स ट्वेंटी परसेंट ऑफ, या अदरवाइज में केवल हम उनको दिखा दें, सिंपल सी चीज़ है, केवल हम उनको दिखा दें buy now and then we'll go ahead and click on apply, right. तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं मोबाइल के ऊपर हूँ, ठीक है। अगर प्रीव्यू में जाएं हम लोग तो यहाँ पर आप देख सकते हो मोबाइल के ऊपर हूँ, तो मुझे क्या दिख रहा है, special offers twenty percent off and as soon as I go to desktop, ठीक है। तो डेस्कटॉप में कभी-कभी ये नहीं दिखता है, कभी-कभी आप सेव कर देते हो तो उसके बाद ये यहाँ पर uh, दिखना शुरू होता है, ठीक है। कभी-कभी दिखता है और कभी-कभी यहाँ पर प्रीव्यू में नहीं दिखता है, बट आप मान के चलो इसको कि ये काम करेगा, फाइन। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या सेट किया कि if the audience is remarketing audience, तो जो हमारा डिस्क्रिप्शन है जो लोगों को दिखेगा, जो हमारी एड कॉपी लोगों को दिखेगी, उसमें आप दिखाओ स्पेशल ऑफर ट्वेंटी परसेंट ऑफ। अदरवाइज अगर वो इस Audience सेट में से नहीं है, जो यूजर हमारे ऐड को देख रहा है तो उसको सिंपली आप बाय नाउ दिखा दो। गाइस ये बहुत ही पावरफुल फीचर है जो कि एक्चुअली हमारे सीटीआर को इंक्रीज करता है। गाइस अगर हम बात करें जो हमारे कैंपेन्स हैं उनकी सक्सेस की, तो कहीं ना कहीं जो हमारे कैंपेन की सक्सेस है ना वो स्टार्ट होती है सीटीआर से ही। क्योंकि गाइस सबसे पहले क्या होगा, आप इस बात को समझो, सबसे पहले तो हमारे ऐड के इंप्रेशंस होंगे, ठीक है। उसमें ऐड के इंप्रेशंस में तो जो व्यूअर है, जो ऐड हमारे देख रहा है, उसका तो कोई लेना देना है नहीं। उसका पहला इंटरेक्शन हमारे ऐड के साथ कब होता है? जब वो उसके ऊपर क्लिक करता है। उसको इंप्रेशंस हुए और उसने क्लिक किया, जैसे ही उसने क्लिक किया विच मीन्स that कि यहाँ पर क्या प्ले करेगा, सीटीआर, राइट। तो जो सबसे पहली सक्सेस आप मेजर करते हो एक्चुअली वो कहीं ना कहीं आप सीटीआर के ही अराउंड मेजर करते हो कि जो हमारे एड्स हैं उनका जो सीटीआर है वो क्या आ रहा है। तो एक बार अगर आपका सीटीआर अच्छा आने लगता है ना, फिर क्या होता है कि लोग आपके लैंडिंग पेजेस के ऊपर जाते हैं और वहाँ फिर वो कन्वर्जन करते हैं। फिर वहाँ हम देखते हैं कि क्या गड़बड़ी हो रही है, क्यों नहीं कन्वर्जन हो रहे हैं, तो उसको हम लोग दूसरी तरीके से डिबग करते हैं। बट कहीं ना कहीं जो हमारे ऐड की सक्सेस है वो कहाँ से स्टार्ट होती है, सीटीआर से। फाइन। तो गाइज ये जो एलिमेंट्स है ना, क्योंकि ये जो है टेलर्ड हैं या हम कहें ये कस्टमाइज्ड हैं according to audience, according to devices, तो ऐसे पर्टिकुलर केस में हमारे जो सीटीआर है उसके इंप्रूव होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो गाइज अब एक और चीज़ है, क्योंकि जैसे हम लोगों ने देखा कि ये जो हमारे एक्सपेंडेड Text Ads हैं ये एक तरीके से डिसकॉन्टिन्यू हो रहे हैं, तो ये इफ फंक्शन भी चला जाएगा। फाइन। तो गाइज इस तरीके से हम लोग इफ फंक्शंस को यूज़ करते हैं। वहीं पर अगर मैं आपसे बात करूँ जो हमारे रिस्पॉन्सिव Text Ads होते हैं उनके बारे में, तो मैं एक बार इस विंडो को क्लोज कर देता हूँ and I will come over here, जो हमारा रिस्पॉन्सिव ऐड है, और इसमें मैं कुछ चेंजेस करने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं इसी हेडलाइन में, केवल आपको समझाने के पर्पज से मैं कर रहा हूँ, तो इसी हेडलाइन के ऊपर अगर हम लोग जाते हैं यहाँ पर and we put this curly braces over here, तो आप देखो यहाँ पर इफ फंक्शन का आपको ऑप्शन नहीं मिला, राइट। आपको क्या ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर, लोकेशन इंसर्शन का, and this is again a very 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 powerful feature. Guys ये क्या करता है, मैंने यहाँ पर एक छोटा सा एग्जांपल ले रखा है। लेट से आप प्लम्बिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हो, या लेट से आप ड्राई क्लीनिंग जो है ना वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हो, dry cleaning services, right. But आपने जो अपने कैंपेन में टारगेटिंग करी है वो आपने टारगेटिंग करी है लखनऊ, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, पुणे, आगरा, कानपुर, राइट। ये आपने यहां पर और भी मैं लोकेशंस लिख लेता हूं, जयपुर, जोधपुर, ठीक है। ये आपने लोकेशन टारगेटिंग करी हुई है, ठीक है। अब यूजर को अगर आपका ऐड दिखेगा तो जो भी आपने यहाँ पर हेडलाइन लिखी हुई होगी, जैसे बेस्ट ड्राई क्लीनिंग सर्विसेज, ये आपने हेडलाइन लिखी हुई, तो ये आपको आपकी जो हेडलाइन है वो सामने वाला जो व्यूअर होगा उसको दिखाई देगी। बट गाइज आप खुद सोचो, अगर एक बंदा पुणे में बैठा हुआ है, ठीक है, पुणे में एक बंदा बैठा हुआ है, वो सर्च करता है आपके कीवर्ड को और आपका ऐड दिखता है, तो आप उसको ये दिखाओ best dry cleaning services in Pune, या कोई बंदा जो जयपुर में बैठा हुआ है उसको आप क्या दिखा रहे हो, best dry cleaning services in Jaipur. आपको क्या लगता है केवल अगर उसे बेस्ट ड्राई क्लीनिंग सर्विसेज दिखेगा हेडलाइन में तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा, या best dry cleaning services in Jaipur या पुणे जिस भी लोकेशन में वो व्यूअर होगा उसको दिखेगा तो वो बेनिफिशियल होगा। तो गाइज आपको लग रहा होगा कि अगर हम, अ, जो है ये लोकेशंस को भी अपने एड कॉपी के अंदर मेंशन कर देना तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। बट यहाँ पर गाइज एक चैलेंज है, एड कॉपी के अंदर लेट्स से आप 25 लोकेशंस को टारगेट कर रहे हैं तो ये पॉसिबल नहीं है कि आप 25 हेडलाइंस वहां पर जाकर लिखें और हर हेडलाइन के अंदर आप जाकर जो है अपनी जो लोकेशन है उसको मेंशन करें। तो यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन होता है जो कि basically location based ad customization है। अब गाइज ये ऑप्शन क्या करता है, लेट से जो भी आपने लोकेशन टारगेटिंग करी हुई है, इन लोकेशन टारगेटिंग से अगर कोई यूजर सर्च मारता है तो बाय डिफॉल्ट ये जो जैसे लखनऊ से सर्च मार रहा है तो लखनऊ यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आ जाएगा, राइट। दिल्ली से अगर यूजर सर्च कर रहा है तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर दिल्ली आ जाएगा। मुंबई से अगर यूजर सर्च कर रहा है तो मुंबई यहाँ पर बाय डिफॉल्ट आ जाएगा। तो आप देख रहे हो ना कि इस टाइप के एड कस्टमाइजेशन, इस टाइप की जो पावर है एड कस्टमाइजेशन की, वो हम लोग यूज कर सकते हैं। तो गाइस मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ किस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर करली ब्रेसेस को ओपन करेंगे, मैं यही लिख देता हूँ, जैसे बेस्ट, आ, यहाँ पर लिख देता हूँ प्लम्बिंग इन, और उसके बाद मैं सिटी यहाँ पर डालना चाहता हूँ तो मैं लोकेशन इंसर्शन के ऊपर जाऊंगा, ठीक है। और लोकेशन इंसर्शन के बाद आपको तीन लेवल्स मिलते हैं कि आप यहाँ पर सिटी डालना चाहते हैं, आप यहाँ पर स्टेट डालना चाहते हैं, आप कंट्री डालना चाहते हैं। लेट से मैं सिटी डालना चाहता हूँ, ठीक है। बट लेट से सिटी नहीं आ पाई, कोई सिटी का नाम बहुत बड़ा था या किन्हीं भी रीजंस की वजह से अगर सिटी यहाँ पर नहीं मेंशन हो पाई, तो उस पर्टिकुलर केस में आप क्या करोगे, आपको कुछ ना कुछ डिफॉल्ट टेक्स्ट मेंशन करना पड़ेगा कि अगर सिटी नहीं शो हो पाई तो क्या शो होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ best plumbing in, uh, your area, ठीक है। मैंने ऐसे ही रैंडम सा ये लिख दिया है केवल आप लोगों के लिए, ठीक है। और गाइज मैं इसको कर देता हूँ अप्लाई, फाइन। तो गाइज जब हम लोग इसको अप्लाई करेंगे, फाइन, जब मैं इसको अप्लाई करूंगा तो यहाँ पर जब भी यूजर को हमारा ऐड दिखेगा, ठीक है, तो उसको सबसे पहले क्या दिखेगा यहाँ पर, best plumbing in your area. अगर कोई लोकेशन नहीं मैच होती या फिर वो उन लोकेशंस में से है जहां पर हम लोग ऐड चला रहे हैं, जिन लोकेशंस को हम लोगों ने हमारे कैंपेन लेवल की सेटिंग्स के अंदर टारगेट किया हुआ है, लेट्स से लखनऊ लोकेशन, दिल्ली, यही सारी हम मान के चलते हैं इन लोकेशन को किया हुआ है। तो यूजर अगर उन लोकेशन में से सर्च करता है और उसको हमारा ऐड का इंप्रेशन होता है तो फिर वहां पर वो लोकेशन भी दिखाई देगी। बट गाइस एक और चीज़ जो मैं आपसे यहाँ पर कहना चाहूँगा वो ये है गाइस, ठीक है, ये ऑप्शंस हमें बड़े अच्छे लगते हैं कि अच्छा इस टाइप से चीज़ें भी हम कर सकते हैं, बट गाइस जो बेसिक्स हैं कि क्या हमने जो है हमारे कीवर्ड्स वो ठीक तरीके से सेलेक्ट किए हैं, क्या हमने जो हमारी एड कॉपी वो ठीक तरीके से लिखी है, क्या हमने हमारे एड ग्रुप्स ठीक तरीके से बनाए, वो भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो गाइज मैं आपको रिकमेंड ये करूंगा, पहले आप उन चीज़ों के ऊपर फोकस करें, फिर आप इन चीज़ों के ऊपर आए। डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आपको सीटीआर में और आपको एक बेहतर रिजल्ट लाने में हेल्प करती हैं, बट बेसिक्स हमें नहीं भूलने। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.